Hey guys, welcome to my channel abrockzz Team. Then यहाँ पर यूरो क्वालिफायर्स लीग का मैच हो रहा है नॉर्वे वर्सेस स्कॉटलैंड के बीच साढ़े नौ बजे। वीडियो थोड़ी छोटी है as compare to another videos because time नहीं है यार, डेढ़ घंटा बचा है मैच को। रात की वीडियो मैं प्रॉपर डाल दूंगा, अभी जस्ट आप मैनेज कीजिए, बाकी हारोगे नहीं इस बात की मैं गारंटी है। तो बात करें, मेरा TELEGRAM CHANNEL लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड ज्वाइन हो जाओ। और गाइस हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। सो बढ़ते हैं आगे। बात करें इस मैच की तो यहाँ पर नॉर्वे एंड स्कॉटलैंड के अंदर जो मैच हो रहा है इसके अंदर मैं फेवर करूँगा नॉर्वे को। And Norway team is much better than Scotland, क्योंकि नॉर्वे में एक बाप खिलाड़ी खेल रहा है, बाईस तेईस साल का लड़का, जिसने आने वाले टाइम पे बड़े बड़े खिलाड़ियों को पीछे छोड़ना है, जिसका नाम है एर्लिंग हॉलैंड। अभी ये कुछ दिनों से नॉर्वे की तरफ से खेल नहीं रहा था, जिस कारण एक्चुअली ना ये बिजी था, इसकी मैनचेस्टर सिटी की टीम में काफ़ी बिजी था, प्लस इनकी टीम फीफा के लिए क्वालिफाई नहीं हुई थी नॉर्वे टीम, तो नॉर्वे का ज़्यादा ऊपर स्ट्रेस था नहीं। अब क्या स्ट्रेस है कि अब मैचेस हो रहे हैं, ठीक है, अब यू अब मैं यूरो क्वालिफायर्स के, अब यूरो में भी पक्का जीते क्योंकि यूरोप बहुत बड़ा है एंड बहुत टीमें आती हैं, स्कॉटलैंड हो गई, ये हो गई, इंग्लैंड हो गई, अपना बहुत टीमें हैं मतलब, ठीक है। तो उसके अंदर मुझे लगता है कि नॉर्वे को ये मैच अच्छा करना, ये वाला सीज़न अच्छा करना चाहिए, तो मैं हलांड को ज़रूर लूँगा एंड सॉरलोथ को। सॉरलोथ जब तक हलांड नहीं खेल रहा था तब तक इस बेचारे ने बहुत खूब गेम संभाली, तो मैं इस, मेरे लिए एक रिस्पेक्ट है सॉरलोथ के लिए, क्योंकि जब ये डोमेस्टिक लेवल पर भी खेलता है देन बहुत अच्छा करता है। सो मैं इस खिलाड़ी के साथ ज़रूर जाऊँगा। एंड आगे से बात करें यहाँ पर स्कॉटलैंड के खिलाड़ियों की, तो उनके बहुत ऑप्शन है। तो देखो आर क्रिस्टी इतना बेटर है नहीं, मैं आपको क्लियर बता रहा हूँ, उससे बढ़िया एल डाइक्स है, क्योंकि एल डाइक्स कभी कभी चल जाता है, कभी कभी, ये भी ज़्यादा नहीं चलता। सो मैं आपको बता दूँ। एंड आगे से बात करें मिड फील्डिंग की, एम ओडेगार्ड को यहाँ पर लूँगा। एम ओडेगार्ड के बाद देखिए मैक्टोमिने ने लास्ट सीजन, सॉरी लास्ट कुछ मैचेस पहले एक मैच में दो गोल किए थे, सेकंड मैच में दो गोल किए थे, टोटल चार गोल आए थे, वो भी यूरो क्वालिफायर्स लीग के मैच थे उनतीस मार्च को प्लस पच्चीस मार्च को। एक दो गोल किप्रस को, दो गोल स्पेन को, स्पेन को हरा दिया था स्कॉटलैंड ने। सो ये नज़र में है ये खिलाड़ी मेरे। एंड आगे से बात करें तो जो और खिलाड़ी आपने लेना है स्कॉटलैंड का, तो वो मैं आपको दो में से एक राय दे सकता हूँ। या तो आप उठाइए देखिए मैकगिन को, क्योंकि मैकगिन अच्छा है, बेटर है, ठीक है। और अगर आप मैकगिन लेते हैं और अगर आपने रॉबर्टसन लेना है, ठीक है, रॉबर्टसन एक मेन खिलाड़ी है, अगर मन में है कि हाँ भाई रॉबर्टसन लेना है, तो क्या कीजिएगा, एल डाइक्स को निकाल के रॉबर्टसन ले लेना, ठीक है। ये क्या है कि आपका एक कॉम्बिनेशन बैठ जाएगा। और दूसरी बात, यहाँ पर एक मिडफील्डर अगर आप और लेना चाहते हैं नॉर्वे का, तो आप ले सकते हैं ऑर्सनेस को। इसके अलावा मैं किसी को लेने की राय आपको नहीं दूंगा, क्योंकि ओला ये जो खिलाड़ी आप देख रहे हैं ये इतना खास है नहीं, इसका गेम प्ले में बहुत अंतर आ रखा है। उसके बाद एम एलोन्शी बेकार प्लेयर, उसके बाद आपका बर्च बिल्कुल बकवास, ठीक है। तो ये बाकी खिलाड़ी ऐसी है, तो आप ऑर्सनेस को ले सकते हैं। फिर डिफेंडिंग में बात करें तो B Meling and Strandberg both are main players. और अगर आप एक आधा खिलाड़ी और लेना चाहते हो तो मैं कहूँगा लो, क्योंकि आपको ऑस्टीगार्ड को लेना चाहिए, क्योंकि ऑस्टीगार्ड का डोमेस्टिक लेवल रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है। कई बार जो बंदा डोमेस्टिक लेवल पे करता है हो सकता है वो इंटरनेशनल में दिखाने की कोशिश करे, क्रिकेट में भी यही होता है। एंड बात करें गोल कीपिंग की तो ए गन को यहाँ पर लूँगा, लेट्स सी क्या करता है, वैसे तो अच्छा है। तो बात करें कैप्टन की, कैप्टन है Erling Haaland and vice captain was M Odegaard.
सॉरलोथ को रख सकते हो, बट क्या है ना, सॉरलोथ से ज़्यादा गोल ओडेगार्ड के हैं, क्योंकि ओडेगार्ड प्रीमियर लीग में खेलता है और प्रीमियर लीग कहाँ होती है, इंग्लैंड में, और इंग्लैंड किस में आता है, यूरोप में, ठीक है। और ये जो मैं बात करूँ, ये भी प्रीमियर लीग में अब खेलना शुरू हो गया है और Sorloth is not played from Premier League, तो उसके लिए तो होम अवे का चक्कर पड़ जाएगा इस मैच में, ठीक है। तो यहाँ पर परफॉर्म जो अच्छा करेंगे मैकटोमिने, जे मैकगिन, हॉलैंड, ओडेगार्ड, ए रॉबर्टसन, ठीक है, ये बड़े मेन खिलाड़ी हैं। बाकी सॉरलोथ का गोल आ सकता है, बाकी मैं ओडेगार्ड के साथ ही जाऊँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।